चलिए देखते हैं mines. और आप देख सकते हैं किस तरह से गाड़ी पार हो रही है, काफ़ी बड़ी है ये हॉलपेक है। और इसमें चलिए आगे की ओर बढ़ता हूँ। इधर आप देख सकते हैं किस तरह से दरार हो गई है कंपन के कारण जब ब्लास्ट होती है। और इधर आप देख सकते हैं तरह तरह की यहाँ पर घर थी, बहुत बड़ी बड़ी घर थी और काफ़ी दूरी तक थी। देखिए किस तरह से हो चुकी है। इधर जितने भी आप देख सकते हैं, जितने भी दूरी तक है, इधर लोग यहाँ पर रहते थे, लेकिन mines होने के कारण सभी को दूसरे जगह भेज दिए गए हैं। देख सकते हैं किस तरह से है। चलिए आगे की ओर बढ़ता हूँ और देखता हूँ किस तरह से क्या है। यहाँ से देख सकते हैं किस तरह से गाड़ी जा रही है और काफ़ी हार्ड वर्क करते हैं लोग, काफ़ी मेहनत करते हैं। यहाँ पर कोयला निकाली जाती है। इधर देख सकते हैं किस तरह से है ये गाड़ी। आप देख सकते हैं इस गाड़ी में थर्टी टन, थर्टी फाइव टन की वज़न ली जाती है। फिफ्टी टन के भी होती है, बड़ी गाड़ी, छोटी गाड़ी। इधर आप देख सकते हैं पेड़ सब किस तरह से धीरे धीरे सूख रही है, क्योंकि अभी हाल फिलहाल ही घर सब को तोड़ा गया है और वरना बहुत लोग रहते थे, काफ़ी लोग रहते थे, बस्ती थी यहाँ पर। इधर देख सकते हैं किस तरह से दे देखिए एक दुकान भी थी, काफ़ी बड़ी दुकान, और उस दुकान को भी सभी घर दुकान सहित हटाई गई है। देख सकते हैं काफ़ी बड़ी mines है, बहुत दूरी तक mines है। और अभी मैं आपको आगे ले जाने वाला हूँ और आगे देखते हैं क्या किस तरह से है। उधर आप देख सकते हैं, सीधा देखिए किस तरह से धुएं निकल रही है, क्योंकि जो mines के अंदर है कहीं-कहीं आग लग चुकी है, जिसके कारण धुआं निकल रही है। ये पेड़ भी गिर चुकी है और अभी भी शाम की वक्त है। चलिए आगे की ओर चलता हूँ और देखता हूँ क्या किस तरह से ये रास्ता है। और रास्ता काफ़ी चौड़ी है क्योंकि बड़ी गाड़ी पार होती है। ये इधर आपसे देख सकते हैं काफ़ी ऊंची होती है, काफ़ी ऊंची है और गाड़ी को आने जाने में सुविधा हो इसलिए रोड चौड़ी होती है। शाम की वक्त है, देख सकते हैं किस तरह से अभी धूप हल्की हल्की, बिल्कुल काफ़ी खूबसूरत और अच्छा नज़ारा है। आप यहाँ से देख सकते हैं, सीधा सीधा आप देख सकते हैं किस तरह से धुआं आपको नज़र आ रहा होगा, ये आप देख सकते हैं। वहाँ पर आग लगी हुई है, फिर भी काम रुकती नहीं, काम कभी रुकती नहीं, काम चलते रहती है। लोग मेहनत करते हैं और कभी कोयला कभी पत्थर, दोनों नेसेसरी उठते रहती है। और मैं अभी बने रही वीडियो में, मैं आपको दिखाऊंगा कि किस तरह से गाड़ी से कोयले या फिर पत्थर ले जा रही है। उधर आप आगे की ओर देख सकते हैं, बिल्कुल आगे की ओर। और ये गाड़ी आप देख सकते हैं अभी गाड़ी खाली करके आ गई है ऊपर में, काफ़ी ऊंची होती है। देख सकते हैं किस तरह से धीरे धीरे उतरना पड़ती है।
ये इधर आप देख सकते हैं, इसमें पत्थर या फिर कोयला होती है। कोयले को कोयले की जगह में अनलोड की जाती है और पत्थर को पत्थर की जगह में। ये रास्ता आप देख सकते हैं काफ़ी डाउन है और काफ़ी नीचे तक गई है। काफ़ी बड़ी मांस और लोग काफ़ी हार्ड वर्क करते हैं, मेहनत करते हैं। यहाँ पर तरह तरह के लोग यहाँ पर काम करते हैं। घर सबको भी mines में परिवर्तन कर दी गई है। देख सकते हैं किस तरह से है, काफ़ी ऊंची और बड़ी ये गाड़ी आप देख सकते हैं। रास्ता काफ़ी नीचे होने के कारण गाड़ी बिल्कुल धीमी धीमी गति में जाती है और देखिए किस तरह से गाड़ी जा रही है। धूल भी काफ़ी उड़ती है, समय समय पर पानी भी दी जाती है ताकि धूल ना उड़े और किसी प्रकार की असुविधा ना हो। और आप देख सकते हैं उधर से गाड़ी आ रही है। ये आप देख सकते हैं किस तरह से गाड़ी लोड होकर आ रही है। इसमें बिल्कुल कोयला है और यह कोयले की स्थान पर जाकर के अनलोड होती है, देख सकते हैं। ठीक है, take care, thank you my dear friends.